रितिक के साथ डेटिंग की खबरों पर सबानी तोड़ी चुपी पबलिक प्लेस में एक दूसरे का हाथ थामें नजर आए दोनों रितिक की मिस्टरी गर्ल का खुला राज क्या कहा सबाने आईए जानते है बॉलिवूड आप्टर रितिक रोशन इन दिनों मिस्टरी गर्ल को लेकर स्पोटलाइट में है क्योंकि शनिवार को मुंबई के एक रेस्टरारंट के बाहर निकलते हुए वो नजर आए उनके साथ में एक गर्ल भी थी जिसके हातों में हाट डाले वो बाहर आए रिपोर्ट्स के मुताबिक ये और कोई नहीं बलकि दिल कबड़ी और मुझसे फ्रेंट्शिप करोगे की एक्ट्रेस सभा आजाद है जो एक म्यूजिशियन है ऐसे में अब उनका नाम रितिक रोशन के साथ जुड़ रहा है लेकिन दोनों के बीच वाकई कुछ है या नहीं या दोनों सिर्फ फ्रेंडली डिनर पर गए थे ऐसे कई सवाल मन में उट रहे हैं इटाइम्स के रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने इन सवालों के जवाब पाने के लिए अक्ट्रिस को कॉल किया था बता दे कि उन्होंने शुरुवात में ठीक से बात भी की लेकिन जब उनसे रितिक और उनकी दोस्ती को लेकर सवाल होने लगा तो उन्होंने कहा कि सॉरी मैं कुछ काम के बीच में हूँ, मैं आपको बाद में कॉल करूँगी हाला कि इस बाचीत के दौरान उन्होंने रितिक के साथ नाम जुडने की बात को ना ही न कारा और ना ही रितिक के साथ अपना relationship status साफ किया हाला कि कुछ लोग ये भी अंदाजा लगा रहे हैं कि सवा म्यूजिशियन है तो शायद रितिक के साथ कोई music वीडियो या ऐसे ही किसी project के लिए उनके साथ नजर आई हो दोनों के relationship status को लेकर अभी तक industry से भी किसी ने कुछ साफ नहीं किया है अब तो रितिक और खुद सवा ही बता सकते हैं कि दोनों के बीच आखिर क्या खिचड़ी पक रही है वेल इस खबर पर आपके क्या राह है नीचे कॉमेंट्स करके हमें जरुर बताईए और बॉलिवड नापको सब्सक्राइब करना ना भूलिए